हेलो एवरीवन, आज है 26 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 3i Infotech के बारे में। देखिए, 3i Infotech का शेयर आठ रुपये सोलह पैसे पर ट्रेड कर रहा है और पिछले दो दिनों से यहाँ पर लगातार पाँच परसेंट की हमें तेज़ी देखने को मिली है। देखिए, सात रुपये के ऊपर शेयर था, तीन दिनों से कह सकते हैं कि लगातार पाँच परसेंट के ऊपर दौड़ा है। हालांकि इससे पहले लगातार टूट रहा था, लगातार टूट रहा था, लगातार टूट रहा था, सात रुपये तक पहुंच गया। अब बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ रहा है। क्यों क्यों इतनी बड़ी तेजी क्यों आ रही है? और एक बड़ी खबर है, एक बड़ी चीज़ है इसके पीछे जो इसको ड्राइव कर रही है और वीडियो में हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो बात करते हैं 3i Infotech की। तो अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो 3i Infotech के ऊपर इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था इसी साल फरवरी में, 24 फरवरी को, जब शेयर छः रुपये पच्चीस पैसे के ऊपर था और तब मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी यहाँ पर। इतना ही नहीं, जब अप्रैल महीने में इसी साल जब सात रुपये का भी शेयर हुआ करता था तब भी मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी और मैंने कहा था कि देखो इसको खरीद के भूल जाना चाहिए। यहाँ पर आप चाहे तो खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन इसको बार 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 देखते नहीं रहना चाहिए। इसको एक बार खरीद के भूल जाना चाहिए और छोटी क्वांटिटी आपको यहाँ पर निवेश करनी चाहिए। और आज उसका भैया फल भी देखने को मिल रहा है। आ, बड़ी खबर यहाँ पर ये है 3i Infotech को लेकर कि कंपनी की जो ट्रेडिंग है वो भैया कुछ दिनों के लिए बंद होने वाली है। तब आप कहोगे भैया ये तो बहुत बुरी खबर है, लेकिन नहीं, दोबारा रिज्यूम भी होगी। यहाँ पर देखिए, 3i Infotech is yet another penny stock that seeing some buying interest in this counter. On Tuesday the share of 3i Infotech were locked in lower circuit in early morning session. अब यहाँ पर देखने की कोशिश करें तो क्या चीज़ इसको ऊपर की तरफ खरीदारी करवा रही है, तो 3i Infotech will be delisted by the beginning of the next month and the share will be relisted again after few months. तो देखो इसकी जो ट्रेडिंग है वो मतलब जो मार्केट से कुछ दिनों के लिए ये शेयर भैया डीलिस्ट हो जाएगा, लेकिन दोबारा इसकी रीलिस्टिंग करवाई जाएगी। आप देखिए, speculators are hoping that the relisting happen at the higher price has the demand of the share of 3i Infotech on Wednesday. तो इसलिए तेजी भी आई है डेफिनेटली इसके डिमांड में। एक और चीज़ है यहाँ पर जो खबरें निकल कर आ रही है वो ये भी आ रही है कि शेयर की जो अ नंबर ऑफ शेयर्स है, ठीक है, उसमें चेंजेस होने वाले हैं। जैसे कि 10 शेयर का एक शेयर बन जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कि अभी आपके पास 3i Infotech के 100 शेयर हैं, ठीक है, और कल को शेयर भैया डीलिस्ट हो गया, तो जब दोबारा उसकी रीलिस्टिंग होगी तो आपके 100 शेयर बन जाएंगे, 10 शेयर बन जाएंगे, वो मतलब कम हो जाएंगे, 10 शेयर का एक शेयर बन जाएगा। तो उस हिसाब से ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो प्राइस होगी वो हायर प्राइस होगी, ऊपर के लेवल पर की प्राइस होगी। और दूसरी बात यह है कि कंपनी यहाँ से ऐसे स्ट्रांग दिख रही है। आप देखिए, इससे पहले भी मैं क्यों यहाँ पर बाइंग की बात कर रहा था, क्योंकि भैया कंपनी ग्लोबल एक्सपांशन की तरफ आगे बढ़ रही है 3i Infotech। यहाँ पर अगर हम देखें तो भैया मैनेजमेंट की तरफ से कहा है, स्टेटमेंट में ये बताई गई है कि दी स्ट्रेटेजिक लेवल हायरिंग्स, काफ़ी ज़्यादा बड़े पैमाने पर यहाँ पर हायरिंग हो रही है। यहाँ पर देखिए कि लीडरशिप और काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हो रहा है, एक्सपांशन प्लान भी है। The appointment of effective immediately including, अगर हम बात करें तो चीफ ग्रोथ ऑफिसर की भैया अपॉइंटमेंट की गई है, रेवेन्यू ऑफिसर को अपॉइंट किया गया है, vice president India business head को अपॉइंट किया गया है, और भी कई सारे लोगों को यहाँ पर ऑफर की, अपॉइंट किया गया है, चीफ मार्केटिंग ऑफिसर को यहाँ पर अपॉइंट किया गया है। बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ पर हायरिंग हो रही है और इनका प्लान है कि साल 2030 तक एक बिलियन डॉलर तक का अचीवमेंट करने का इनका प्लान है। कंपनी ने अपने स्टेटमेंट में ये चीज़ें बताई थी, ये पुरानी न्यूज़ है, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, 27 जुलाई की ये न्यूज़ है जो जब आई थी तब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ यहाँ पर। और तभी मैंने कहा था कि देखिए अभी भले ही हमें कुछ देखने को ना मिल रहा हो, लेकिन पर्दे के पीछे कुछ न कुछ तो ज़रूर यहाँ पर चल रहा है और वही यहाँ पर देखने को मिला भी है। और बड़ी खबर यहाँ पर यही है कि शेयर होगा भैया डीलिस्ट और फिर से होगा रीलिस्ट। इसी की वजह से शेयर में इतनी बड़ी तेज़ी बनी हुई है। लोगों को लग रहा है कि बड़े प्राइस पर ये रीलिस्ट करवाया जाएगा। छोटी कंपनी है, 1319 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। बीएसई में 25 लाख का वॉल्यूम ट्रेड आज के दिन में देखने को मिला है और एनएसई में अगर हम देखें तो एनएसई में भी 25 लाख का ही वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर हम देखने की कोशिश करें तो 3i Infotech, देखिए कंपनी अगर देखा जाए तो जून क्वार्टर में नुकसान हुआ था इनको, ठीक है, तकरीबन 8 करोड़ का लॉस हुआ था। लेकिन इससे पहले कंपनी ने अच्छा प्रॉफिट कमाया था। कंपनी ने जो अपना एक बड़ा बिजनेस था उसको बेचा था, उसको बेचकर कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा पैसा यहाँ पर जुटाया भी था।
एक और चीज़ अगर हम देखें तो डिविडेंड पे नहीं कर रहा है। दो हज़ार अ, अ, 2011 में इन्होंने आखिरी बार डिविडेंड पे किया था, उसके बाद कोई डिविडेंड भी पे नहीं किया गया है। 3i Infotech का अगर हम 10 साल का ग्राफ देखेंगे तो पिछले 10 साल में 3i Infotech में भयंकर गिरावट ही चल रही है, लेकिन इस बार शायद लग रहा है कि कंपनी की तरफ से जो डिसीजन लिया गया है, जो प्लानिंग की गई है मैनेजमेंट के द्वारा, जो एम रखा गया है, वो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं एक बहुत ही हेल्दी एम है। दूसरे और कंपनी ने अपना जो IT का बिजनेस बेचा था उससे उनको एक बड़ा पैसा मिला और अपने जो कर्जे थे उसको चुकाया इन्होंने, जो बहुत बड़ी बात है। और बाकी का पैसा उन्होंने रखा फ्यूचर एक्सपांशन के लिए, जो भी अच्छी बात है। यहाँ पर 3i Infotech अगर देखने की कोशिश करें तो according to money control user 70% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 11% लोग बेचने की बात कर रहे हैं और 19% लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। 3i Infotech revenue गिरते जा रहे हैं और ये कोई बड़ी बात नहीं है, कोई नई बात नहीं है। यहाँ पर देखें तो 1000 करोड़ के रेवेन्यू थे जो कि 2021 के फाइनेंशियल ईयर में 608 करोड़ तक पहुंच गए, जो कि काफ़ी कम नज़र आ रहा है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि जो नई चीज़ें कंपनी प्लान आउट कर रही है वो इनके लिए बेहतर तरीके से काम करे और दोबारा यहाँ पर आपको प्रॉफिट, प्रॉफिट नज़र आ जाए। और अगर हम बात करेंगे प्रॉफिट की तो जाहिर सी बात है आपको 390 करोड़ का बड़ा प्रॉफिट यहाँ पर दिख रहा होगा, लेकिन वो वन टाइम प्रॉफिट यहाँ पर आया था जो उन्होंने अपनी प्रोडक्ट को बेचा था, उसकी वजह से वन टाइम जो प्रॉफिट था वो आया था, वरना एक्चुअल में इनका जो प्रॉफिट है वो 60 से 65 करोड़ के आसपास का नजर आता है। लेकिन बुरा नहीं है भाई साहब, अच्छा प्रॉफिट है ये, एक पेनी स्टॉक होकर अच्छा प्रॉफिट कमा रहा है। 3i Infotech अगर हम देखने की कोशिश करें तो भैया पी रेशियो 3 का है, सेक्टर पी 37 का है, तो सस्ते रेशियो पर ये शेयर अब मतलब सस्ती वैल्यूएशन के ऊपर अभी भी शेयर अवेलेबल है, ये हम कह सकते हैं। होल्डिंग की मैं बात करूं तो जनरली जो ज़्यादातर होल्डिंग यहाँ पर नज़र आती है वो है retail and others, mostly others के पास है। अदर पार्टी 61.80% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, 23.30% की होल्डिंग रिटेल वालों के पास है, डोमेस्टिक वालों की, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास तकरीबन 15% के आसपास की होल्डिंग है, एफ आई के पास 0.07% की होल्डिंग नजर आती है। ज़्यादातर जो होल्डिंग आपको देखने को मिली है, जो बढ़ी है, वो जनरली बढ़ी है रिटेल और अदर वालों में बढ़ी है, जबकि डोमेस्टिक वालों ने बिकवाली यहाँ पर करी है। तो देखिए ओवरऑल 3i Infotech में काफ़ी कुछ चेंज हो रहा है, इस बात में कोई शक नहीं है। और हाँ, शेयर आपको कुछ दिनों के लिए लिस्ट होता हुआ नज़र नहीं आएगा। अब रीलिस्टिंग कब होगी उसके बारे में कोई डेट अभी तक सामने नहीं आई है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि जब भी शेयर रीलिस्ट हो तो दोबारा एक आपको अच्छी तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल जाए।
तो 3i Infotech, हाँ तेज़ी बनी है यहाँ पर, और अभी के लिए मैं यही कहूँगा, देखो अभी तो किसी को, को यहाँ पर खरीदने का मौका नहीं मिलेगा, खरीदारी करी है तो बने रहिए। और हाँ अगेन चीज़ें थोड़ी सी अनसर्टेन यहाँ पर ज़रूर है कि रिलिस्ट होगा तो भैया कितने ऊपर के प्राइस पर ये रिलिस्ट होगा। और तो और एक चीज़ यहाँ पर ये भी देखनी होगी कि उस वक्त माहौल कैसा होगा मार्केट का। बुल मार्केट होगा तो अच्छी बात होगी, अगर बेरिश मार्केट होगा तो इफेक्ट इस पर भी पड़ता हुआ नजर आ सकता है। तो एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट, मैंने पहले से बोला था कि 3i Infotech में एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, छोटा सा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, डेफिनेटली दम है कंपनी में कि आगे जाकर कुछ बड़ा गेम तो ये लोग भी खेल सकते हैं। और कंपनी के मैनेजमेंट का जो प्लान है वो बेहतर नज़र आ रहा है कि भैया 2030 तक हम एक बिलियन डॉलर तक का एम कर रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा हायरिंग्स भी करी है पिछले कुछ महीनों में और कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा पैसा जुटाया भी है। और कंपनी अगर देखा जाए तो जो मेनली फोकस कर रही है वो कॉल सेंटर्स वगैरह पे कर रही है। अब कितना सक्सेसफुली ये सारी चीज़ें पैन आउट होती है वो देखना रहेगा इनके लिए। लेकिन ओवरऑल 3i Infotech अभी जिस तरीके से आगे बढ़ रही है वो काफ़ी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। और जो शेयर्स की जो वैल्यू है, जो शेयर्स के नंबर्स है वो घटते हुए देखने को मिलेंगे आपको, तो एक चीज़ वो भी होगी। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और 3i Infotech के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.